नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल पर। तो अभी हो गए हैं सुबह के टाइम और आज काफ़ी ज़्यादा ठंडा फिर से बढ़ गया है क्योंकि रात को बारिश हुआ था और सुबह तो बारिश नहीं हो रही है, लेकिन ठंड जो है फिर से बढ़ गया है और अभी थोड़ा थोड़ा धूप भी निकल रहा है। तो ठंड काफ़ी ज़्यादा था, सुबह के काम हो गया था और ये सब जो है काम पर चले गए थे पापा जी ये। तो फिर मम्मी जी ने छत ऊपर देख सकते हैं आग जलाए हैं, लकड़ी था पहले से ही थोड़ा बहुत, तो उसमें आग जलाए हैं और बाबू को जो है इस तरह करके सेंक देते हैं। जो ये पैर पैर होता है, पैर के तलवे को सेंक रहे हैं इस तरह से, और सेंकने से बच्चा का जो है इसमें ठंड नहीं लगेगा। तो यहाँ पर तो नहीं होता है, रोज़ आग नहीं जलाते हैं, बस काफ़ी जिस दिन ज़्यादा ठंड रहता है उस दिन मम्मी जी जलाती है इसी तरह। तो ये देखिए, तो छत पर हम, मैं, मम्मी जी और सिद्धार्थ जो है आग का मज़ा ले रही हूँ ठंड में। तो इसी तरह करके अभी तो एक घंटा तक चला जाएगा, उसके बाद सीधे मैं नहाने चली जाऊंगी क्योंकि सुबह का नाश्ता वगैरह जो है बन गया है और सुबह का काम भी हो गया है। और अभी जैसे कि मैं मिल रही हूँ दोपहर का तो कोई भी क्लिप मैं नहीं ले पाई हूँ, तो अभी मैं चार बजे मिल रही हूँ आप सबसे। और दोपहर का तो बारह साढ़े बारह बजे एक बार हम लोग खा लिए थे, लेकिन चावल जो है हम लोग जो खाते हैं वो पक्का चावल होता है, तो पक्का चावल, ये चावल इतना बच गया था आज, और तो सोचे फिर <laughs> कुछ बनाकर खाते हैं इस तरह से। तो चावल इस तरह फ्राई करने से बहुत ही अच्छा लगता है, चावल गर, गर्म भी हो जाता है तो फिर खाने का मन करता है, नहीं तो फिर एक बार जैसे दोपहर के टाइम पे दाल भात सब्जी खा लिए तो फिर से और खाने का मन नहीं करता है। तो फिर मम्मी जी बोले कि इस तरह से कर दो, फिर जैसे कि चावल रखा रहेगा तो रखा ही रहेगा, और इस तरह कर देने से चावल ख़त्म भी हो जाएगा, सब खा भी लेंगे। तो ये देखिए, इसमें मैं प्याज भूंज ली थी, उसके बाद हरा मिर्च भी भूंज कर और मटर और टमाटर जो है मैं इसमें भूनने के लिए दे दी हूँ, और स्वाद अनुसार नमक और हल्दी दे देती हूँ, इसमें और कुछ भी मैं मसाला नहीं डालूँगी। तो इस तरह करके जो है मैं अच्छे से पका लेती हूँ। और ये देखिए, ये पका लेती हूँ धीमी आंच से, ताकि ये टमाटर जो है अच्छे से पक जाए और मटर भी अच्छे से पक जाए। तो इस तरह करके मैं पका लूँगी। और इस तरह से बनाने से ना क्या होता है, सब जो है फटाफट ख़त्म हो जाएगा, कोई भी घर में रहेंगे तो खा लेते हैं। और चावल जैसे किसी को भी अगर बोलेंगे जो चावल बचा हुआ है दोपहर का, कोई खा खा लीजिए, तो फिर कोई नहीं खाएंगे। और इस तरह से <laughs> बना देने से अच्छा भी लगता है और सब कोई खा भी लेंगे। तो ये देखिए, ये अच्छे से पक गया था, मैं ढक दी थी कुछ देर के लिए, तो पक गया था अच्छे से। उसके बाद इतना जितना चावल था मेरे पास वो मैं डाल के अच्छे से इस तरह करके मिक्स मिक्स कर लूँगी ताकि ये अच्छे से तेल जो भी मैं इसमें डाली हूँ वो अच्छे से अच्छे से मिक्स हो जाए और चावल खाने में <laughs> अच्छा लगे। तो इस तरह करके फ्राई में कर लूँगी चावल को और बनाते बनाते क्या होता है ना, पापा जी भी आ जाते हैं काम से। पापा जी तो लेट से आते हैं, करीब साढ़े पाँच छः बजे के टाइम पे आते हैं, लेकिन आज पता नहीं थोड़ा जल्दी आ गए थे और चार बजे आज आ गए थे। तो ये मैं बना ही रही थी चावल को तो फिर पापा जी आ गए तो <laughs> पापा जी को भी मैं बोली थोड़ा सा खा लीजिए तो गर्मा गर्म है अभी बना रही हूँ तो फिर पापा जी भी थोड़ा खा लेते हैं। और पहले मैं पापा जी को दे दूँगी, आए हैं। अभी <laughs> बाबू के साथ बातें कर रहे थे तो ये देखिए आलू का भुजिया बचा हुआ था और और चावल का फ्राई मैं कर ली हूँ और <laughs> यहाँ पर मैं पापा जी को दे देती हूँ और मम्मी जी को, उसके बाद मैं भी, मेरे लिए भी है वो मैं खा लूँगी। तो फ्रेंड यहाँ पर मैं कुछ ऑनलाइन शॉपिंग की थी जो मैं अमेज़न से की हूँ और ये मैं, मेरा कुर्ती है तो कपड़ों के शॉपिंग की थी और ये कुर्ती मेरून कलर का है और ये ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन है, इसमें डिज़ाइन किया हुआ है, देख सकते हैं स्लीव में इस तरह का डिज़ाइन किया हुआ है और ये cotton rayon maternity feeding kurti with zips है तो जिनका छोटा बेबी है उनके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो ये देख सकते हैं कितना अच्छे से इनका फिनिशिंग है जिप का और ये अम्ब्रेला पैटर्न का है, देख सकते हैं। और नीचे भी इस तरह सा डिज़ाइन किया हुआ है तो ये मुझे बहुत ही पसंद है। और सेकंड कुर्ती ये है जो मारिन ग्रीन का है तो ये भी cotton rayon maternity feeding kurti with zips है तो आप देख सकते हैं। इसमें भी <laughs> जो बेल्ट दिया गया है, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इसमें इस तरह का डिज़ाइन किया है ब्लैक, गोल्डन और रेड में। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो बटन है वो डिज़ाइन किया हुआ है, बाकी ये देख, ये यहाँ पर जो है जीप लगा हुआ है और कपड़ा का क्वालिटी जो है बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पर मैं ब्लाउज मंगाई थी दो तो ये पहला है गोल्डन कलर का और ये जो है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है और स्लीव जो है ये नेट का डिज़ाइन किया हुआ है, देख सकते हैं। और पहनने से आपको बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल लगेगा और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं, छू कर ही पता चलता है। और दूसरा ब्लाउज जो है ये ब्लैक में है और ये है, ये भी जो है स्लीव में नेट का काम किया हुआ है और Kanchnar women cotton and lycra solid half sleeve का है ब्लाउज ये तो ये ब्लैक कलर का है।
और यहाँ पर मुझे ब्यूटी का कुछ प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरत था तो मैं एक मेरा पॉन्ड्स बीबी क्रीम का बहुत ज़्यादा, बहुत दिन से सोच रही थी लेने का तो ये मैं ले ली हूँ और ये अमेज़न से मैं मंगाई हूँ तो देख सकते हैं ये। तो ये Pond's BB plus cream instant spot coverage है और पूरे आपको लाइट मेकअप ग्लो एक ही क्रीम पे मिल जाएगा। और सेकंड जो है मैं मंगाई हूँ लेक्मी का face powder, Lakme absolute perfect radiance compact है। तो ये और यूवीपी प्रोडक्शन है तो मेरा काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत था तो मैं अमेज़ोन से मंगाई हूँ और ये बहुत अच्छे से है और सबसे अच्छा बात है ये टू पीस में मुझे मिला है।